सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सदन में गहमा गहमी दिख रही है और कल जो है जिस तरह से प्रयागराज की घटना हुई थी उसमें एक व्यक्ति का इनकाउंटर भी हुआ है। सर, इनकाउंटर हो गया और विपक्ष आरोप लगा रहा है कि घटना से पहले सरकार को खबर नहीं रहती है, एलआईयू और सारी चीज़ें सब फेल रहती हैं, इस तरह की घटनाओं को पहले से नियंत्रित करना चाहिए।
जब विपक्ष सत्ता में रहता है तो उसको पहले से पता रहती है कि यहाँ काउंटर होगा, यहाँ चोरी होगी, यहाँ छिनैती होगी, यहाँ लूट होगा। ये विपक्ष के लोगों को पहले से पता होता है। देखिए, जो सत्ता में रहता है और जो विपक्ष में रहता है, तो जब सत्ता में रहता है तो वही बात बोलता है जो सत्ता में रहने वाले लोग बोलते हैं। जब वो सत्ता के लोग विपक्ष में आते हैं तो वही भाषा बोलते हैं जो विपक्ष में रह करके बोलते हैं। यही तो है, विधानसभा के अंदर यही होता है। सच बोलने की हिम्मत विपक्ष के पास नहीं है। सरकार को आईना दिखाना चाहिए कि ये घटना है, इस पे त्वरित कार्रवाई हो, जो भी दोषी है उसके खिलाफ तत्काल कार्रवाई हो।
प्रयागराज में बम चले, गोलियां चली, कल अमेठी में भी बम चले और गोलियां चली, दो लोगों की हत्या अमेठी में भी हो गई।
हाँ, तो पुलिस अपना कार्रवाई करे, पुलिस अपना कार्रवाई कर भी रही है, जैसा प्रयागराज में आप भी बता रहे हैं, और कि एक अपराधी को इनकाउंटर में मार गिराया गया और लोगों की तलाश भी हो रही है, तो यहाँ भी पुलिस अपना कार्रवाई कर रही है।
सरकार को लेकर विपक्ष लगातार घेरने का काम कर रहा है, लेकिन आप सरकार के समर्थन में नजर आ रहे हैं, सरकार का हमेशा बचाव करते हुए नजर आ रहा है, दिफा कर
देखिए, हम सर नहीं नहीं सरकार के हम बचाव की बात नहीं करते। अब अगर हम विपक्ष में हैं, हम राज्यपाल के अभिभाषण को सुने नहीं और झूठ का पुलिंदा चिल्लाने लगे। आप पहले उसको सुनते समझते तब कहते तो मैं मानता। मैं भी था, मैं तो दोनों हाथ से <laughs> कान दबा के सुन रहा था। तो पहले तो सुनो गुनो तब धुनो, पहले ही ये मन बना लियो कि हम विरोध करेंगे। कुछ चीजें हैं जैसे झूठ का पुलिंदा है, बजट झूठ का पुलिंदा है, तो फिर पांच करोड़ मांग क्यों रहे विधायक निधि, मांग क्यों रहे हो? कोई फायर ब्रिगेड केंद्र बनाने की बात कर रहा है, अग्निशमन केंद्र बनाने की बात कर रहा है, तो कोई अपनी सड़क बनवाने के लिए सिफारिश कर रहा है, तो कोई अपने यहाँ अस्पताल बनवाने की बात कर रहा है। जब बजट में झूठ का पुलिंदा है तो फिर आप ये बातें क्यों कर रहे हो?
विपक्ष कमियां उजागर करता है सरकार की, ऐसा ऐसा कहना है विपक्ष के नेताओं कि हम कमियां उजागर करते हैं, आप तो विपक्ष में होकर समर्थन कर रहे हैं।
कहाँ कहाँ नहीं बता दीजिए क्या बता, बता दीजिए। नहीं नहीं मैं नहीं मैं समर्थन की बात नहीं। जैसे देखिए, जब आबादी के हिसाब से बजट पेश होते हैं, आज छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को देश में संविधान हुआ, जब से चुनाव हो रहा है तब से अब तक की आबादी, उस समय की आबादी और आज की आबादी, उस समय का बजट और आज का बजट, अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे, मायावती जी मुख्यमंत्री थे, उसके पहले लोग मुख्यमंत्री थे, तो उनके समय का बजट उस आबादी के हिसाब से आवश्यकता उत्पत्ति की जननी होती है। आज का जो बजट है आज की आवश्यकता के हिसाब से है। बजट धरातल पे खर्च हो, विपक्ष का काम है कि अभी एक साल पहले जो भारी भरकम वाला बजट था 50 से पंचावन परसेंट ही खर्च हुआ। कोई जिम्मेदारी लेने को विपक्ष तैयार नहीं है कि हम लोगों ने इस पर बल नहीं दिया, ये धन क्यों नहीं खर्च हुआ। तो उसी तरह जो बजट आया हुआ है, इस बजट को धरातल पे पूर्ण रूप से खर्च हो, जिस मद के लिए है, जिस विभाग के लिए है, उसमें खर्चा हो, इसके लिए विपक्ष बना है, न कि खाली चिल्लाने के लिए।
विपक्ष के जो मुद्दे उठाए क्या वो निराधार थे?
आप बताइए, हम आपसे ये कई सवाल कर रहे हैं कि महामहिम राज्यपाल महोदया के अभिभाषण को आपने सुना नहीं और चिल्लाना शुरू कर दिया कि झूठ का पुलिंदा है, राज्यपाल गो बैक। आपको कैसे मालूम हो गया कि इस झूठ का पुलिंदा है, आप यहाँ से चले जाओ? कल तो आप भी सत्ता में थे तो वही अपना पेश कराते थे, वही राज्यपाल।
इन्हीं मुद्दों को लेकर तो आप भी सरकार को घेरते थे जब समाजवादी पार्टी के साथ थे, गाय गोरू सांड और उसके अलावा और तमाम जो मुद्दे थे उनको लेकर।
आज भी घेरते हैं, आज भी घेरते हैं, आज, आज भी घेरते हैं, लेकिन मुद्दों के आधार पे। आज देखिएगा फिर सरकार और विपक्ष दोनों को हम साथ लेके चलते हैं। जब जो कहने वाले लोग हैं, जब वो सत्ता में थे तो एक समान अनिवार्य शिक्षा क्यों नहीं? तमिलनाडु क्यों जाते हैं, विदेश की बात करते हो आप? अपने तमिलनाडु में देखो, केजी से लेके पीजी तक बैकवर्ड शेड्यूल कास्ट माइनॉरिटी को निःशुल्क शिक्षा है। आपकी सरकार थी तो आपने क्यों नहीं खोला? 500 कॉलेज वहां खुले हैं।
अब करवा लीजिए आप तो समर्थन।
नहीं, हम करवा नहीं लेंगे। आज सवाल करेंगे सरकार से कि बजट में, बजट आपने दिया तो फिर उस बजट में 500 अगर तमिलनाडु केजी खोल करके केजी से पीजी तक शिक्षा दे रहा है पिछड़े दलित वंचित अल्पसंख्यक को, तो ये सरकारें क्यों नहीं खोलती है यहाँ कॉलेज? सवाल इस बात का है, क्या इसके लिए विपक्ष तैयार है? जब ये सत्ता में विपक्ष था तो विपक्ष के पास पावर था तो इसको क्यों नहीं किया?
विपक्ष के किन मुद्दों से आप सहमत हैं? जातिगत जनगणना को लेकर सहमत हैं?
देखिए, हम 20 साल से जाति, जातिगत जनगणना के पक्ष को लेकर के हम चिल्लाते हैं। जब ये सत्ता में थे अखिलेश जी तब नहीं सुनाई दिया, सत्ता में थी मायावती तब नहीं सुनाई दिया। हम सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करने के लिए सामाजिक न्याय को लेकर के मैं ही नहीं, हाई कोर्ट ने भी कहा था 4 सितंबर 2013 को कि UTTAR PRADESH सरकार जो पिछड़ी जाति को 27% आरक्षण लागू है उसको बांट के दे। तब विपक्ष में अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे उस समय, तब इन्होंने तो ध्यान नहीं दिया, तब जाति सामाजिक न्याय नहीं याद आया। हाई कोर्ट ने ही कहा था 15 सितंबर 2013 को कि प्रदेश में एक समान शिक्षा लागू करो, UTTAR PRADESH सरकार लागू करे। मुख्यमंत्री कौन था? अखिलेश जी। अब हम योगी जी को कहें, हम मायावती जी को कहें, हम किस पार्टी को कहें? जो सत्ता में था उसी को ना कहा जाएगा।
आपकी नजदीकियां बढ़ रही हैं, दबाव बनाइए, हो जाए जातिगत जनगणना। फिर
हम तो जातिवार जनगणना के पक्षधर हैं, 20 साल से हैं।
हम कहाँ पीछे हैं? लेकिन क्या वो सामाजिक न्याय समिति पर एक शब्द भी बोलने को तैयार हैं अखिलेश जी? बहुजन समाज पार्टी तैयार है, कांग्रेस तैयार है? हम तो सुन रहे हैं बैठ के सदन में ना, एक भी नेता एक शब्द भी बोलने को तैयार नहीं है। ये पिछड़ों में जो अति पिछड़ा है उसका हिस्सा लूटने वाली समाजवादी पार्टी है, उनका हिस्सा लूटती है। अरे
आप भी कहते हैं गुंडों को पाल रही है समाजवादी पार्टी।
मैं भी नहीं कह रहा हूं, मायावती भी कह रही हैं, इस नाते कह रही हैं कि अतीक अहमद को विधायक किसने बनाया अपनी पार्टी से, उनको सांसद किसने बनाया अपनी पार्टी से, चुनाव आयोग की मुहर लगी है। हम थोड़ा चुनाव कराते हैं, चुनाव आयोग चुनाव कराता है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना ओम प्रकाश राजभर जी को, उन्होंने बड़ी ही बेबाकी से अपनी तमाम बातें कही और साफ तौर पर उन्होंने यही कहा कि चुनाव आयोग ने तमाम डिसीजन दिए हैं, इसके चलते अतीक अहमद जो है वो समाजवादी पार्टी से विधायक हुए हैं और इस बात का अखिलेश यादव को ख्याल रखना चाहिए। कैमरामैन आशीष के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।